दोस्तों जस्ट अभी कुछ देर पहले suzlon Energy की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है और साथ ही साथ में दो डिविडेंड अनाउंसमेंट्स को भी कवर करने जा रहा हूं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों सबसे पहले suzlon Energy की बड़ी अपडेट की बात कर लेते हैं, उसके बाद में डिविडेंड अनाउंसमेंट्स की बात करेंगे। तो suzlon Energy की तरफ से एक बहुत बड़ी और बहुत पॉजिटिव अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली suzlon Energy को यहाँ पे 29.4 मेगावाट का एक विंड पावर ऑर्डर मिल चुका है और ये जो ऑर्डर है ब्राइट नाइट कंपनी ने दिया है। अगर और डिटेल में बताऊं तो ये जो ब्राइट नाइट कंपनी है ये 100 मेगावाट का एक विंड सोलर हाइब्रिड प्रोजेक्ट करने जा रही है महाराष्ट्र के अंदर में। विंड सोलर हाइब्रिड प्रोजेक्ट का मतलब ये है कि टोटल कैपेसिटी इस प्रोजेक्ट की 100 मेगावाट रहेगी एंड उसमें से कुछ हिस्सा यहाँ पे विंड का होगा एंड कुछ हिस्सा यहाँ पे सोलर एनर्जी का होगा। तो विंड और सोलर एनर्जी दोनों से प्रोजेक्ट करा जाएगा एंड टोटल कैपेसिटी प्रोजेक्ट की 100 मेगावाट की रहने वाली है। एंड ये जो 100 मेगावाट का प्रोजेक्ट है इसमें से 29.4 मेगावाट का wind capacity Suzlon Energy supply करने वाला है। अगर और डिटेल में बताऊं तो suzlon Energy यहां पे टोटल 14 विंड टरबाइन सप्लाई करेगा ब्राइट नाइट कंपनी को एंड ये जो 14 विंड टरबाइंस होंगी उसमें से एक टरबाइन की जो कैपेसिटी रहेगी वो 2.1 मेगावाट की रहेगी। तो टोटल में 29.4 मेगावाट की कैपेसिटी जो है यहाँ पे Suzlon Energy ब्राइट नाइट को सप्लाई करने वाला है उसके 100 megawatt wind solar hybrid project के लिए। अब आने वाले टाइम में जैसे जैसे प्रोजेक्ट इंक्रीज होगा डेफिनेटली suzlon Energy के भी ऑर्डर्स बढ़ते हुए हमें देखने को मिल सकते हैं। और अगर थोड़ा और आपको इन्फॉर्मेशन दूं तो ये वाला जो ब्राइट नाइट का 100 मेगावाट का प्रोजेक्ट है ये यहाँ पे अप्रैल 2024 से स्टार्ट हो जाएगा। मतलब स्टार्ट तो अभी कर दिया गया है बट suzlon Energy ये जो ऑर्डर है अप्रैल 2024 तक पास कर देगी। मतलब ऑर्डर तो पूरी तरीके से कंफर्म हो चुका है एंड suzlon Energy को इसका कुछ पेमेंट भी मिल चुका है एंड ये जो डिलीवरी है वो अप्रैल 2024 से स्टार्ट करी जाएगी suzlon Energy के द्वारा, जो कि suzlon Energy के लिए काफी अच्छी बात है। Because अगर आप देखोगे तो कंपनी का जो स्टॉक है वो ट्वेंटी फाइव रुपीज के आसपास में चल रहा है और ऑलरेडी छह महीने के अंदर में लगभग ढाई सौ परसेंट के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को दे चुका है। एंड ऐसे ही पॉजिटिव न्यूज अगर आती रहेगी suzlon Energy के रिगार्डिंग तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में स्टॉक और भी रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को दे सकता है। अगर आप देखोगे तो कोई भी नेगेटिव अपडेट फिलहाल तो suzlon Energy से निकल के नहीं आ रही है। जितनी भी अपडेट्स है हमें पॉजिटिव ही आती हुई देखने को मिल रही है एंड हर कुछ दिनों बाद जो है suzlon Energy को एक अच्छा खासा ऑर्डर यहां से मिल रहा है। और आने वाले टाइम में जैसे जैसे यहाँ पे विंड एनर्जी की कैपेसिटी को यूज करना स्टार्ट करेंगी बाकी कंपनीज, अभी मेजोरिटी जो फोकस है वो सोलर एनर्जी के ऊपर में चल रहा है, बट जैसे जैसे विंड एनर्जी पे भी थोड़ा और फोकस बढ़ेगा डेफिनेटली suzlon Energy को भी यहाँ पे काफी अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो आप suzlon Energy के स्टॉक को वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो। बाइंग रिकमेंडेशन अभी मैं नहीं दे रहा हूं because company उतनी भी ज्यादा स्टेबल नहीं हुई है अभी। हाँ, कुछ टाइम बाद अगर कंपनी की बैलेंस शीट्स के अंदर हमें सुधार आता हुआ देखने को मिलता है और कंपनी अपना डेट कम करती है तो डेफिनेटली काफी अच्छी बाइंग यहां से बन सकती है, बट फिलहाल के लिए एज सच कोई भी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी यहां से तो बनती हुई नहीं दिख रही है।
अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं डिविडेंड अनाउंसमेंट्स की। तो पहली कंपनी का नाम है एसीलिया सॉल्यूशन लिमिटेड। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 1516 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है थर्टी रुपीस का और डिविडेंड को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सिक्स ऑफ अक्टूबर की रहने वाली है। अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि सिक्स ऑफ अक्टूबर से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है जिलेट इंडिया लिमिटेड। कंपनी का स्टॉक प्राइस six thousand two hundred and seventy rupees के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फिफ्टी रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट ट्वेंटी फर्स्ट of November की रहने वाली है। तो अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही बड़ी अपडेट निकल के आ रही थी suzlon Energy की तरफ से और साथ ही साथ में दो डिविडेंड अनाउंसमेंट्स भी निकल के आई थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.